नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल PRINCE EDUCATION POINT पर। तो साथियों, आज हम बात करने वाले हैं SSC Selection Phase VIII का, जो कि 2020 में आपका एग्जाम हुआ था। काफ़ी दिन पहले एग्जाम हुआ था और उसके बारे में देखिए हम बताने वाले हैं कि आपका रिजल्ट आ चुका है और आपको अपना रिजल्ट किस प्रकार से चेक करना है इसके बारे में बताने वाले, स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। वीडियो के साथ एंड तक बनी रहिएगा, वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग रहने वाला है। अगर आप वीडियो को पूरा देख लेंगे तो सारा कुछ समझ में आ जाएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। उससे पहले मैं आप सभी को बताना चाहूँगा, अगर आप इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो चाहते हैं तो प्लीज़ आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना देरी के। सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना है, कोई भी ब्राउजर खोल लेना है। जैसे कि मैंने यहाँ पे गूगल ब्राउजर खोल रखा है, ठीक है। उसके बाद आपको क्या टाइप करना है, एसएससी टाइप करना होगा, एसएससी, जैसे कि मैंने यहाँ पे टाइप कर रखा है, और सर्च बटन पे क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे ही देखिएगा हम सर्च बटन पे क्लिक कर देंगे, उसके बाद क्या करना है आपको, यहाँ पे देख सकते हैं एक ऑप्शन आ रहा है किसका, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन का, ठीक है। इस वाले ऑप्शन पे, पहले वाले ऑप्शन पर ही आपको क्लिक करना होगा, ठीक है। देखिएगा जैसे ही आप इस, इस पर क्लिक करेंगे तो क्या करना है आपको, मोबाइल या तो देखिए मोबाइल को रोटेटिंग मोड पे कर लेना, जो कि मैंने इस टाइम कर रखा है। अगर आप नहीं करना चाहते तो देखिए यहाँ पे एक, यहाँ पे एक लाइन्स आ रही हैं, थ्री लाइन्स ऊपर देख सकते हैं। जब हम इस थ्री लाइन्स पे क्लिक करेंगे और ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है किसका, डेस्कटॉप साइट का, ठीक है ना। तो ये वाले टिक पे हम क्लिक कर देंगे। तो देखिए जैसे ही हमने इस टिक पे क्लिक किया तो ये डेस्कटॉप साइट पे हो चुका है मोबाइल फ़ोन, ठीक है ना, जो कि आप देख पा रहे हैं। जिससे क्या होगा कि आपको मतलब एसएससी का डेस्कटॉप वर्जन खुल जाएगा और आपको पूरा कुछ सब कुछ दिखाई देने लग जाएगा। तो उसके बाद क्या करना है, देखिए हमको जाना है किसमें, लेटेस्ट वाले न्यूज़ वाले टैब में, जी, जो कि ऑफिशियल वेबसाइट है। इस पर, इस पर हूँ मैं किस टाइम, ऑफिशियल वेबसाइट पर, ठीक है, जो कि आपके एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट है। जो भी अपडेट आती है आपकी यहीं पे आती है, ठीक है ना। तो देख सकते हैं यहाँ पे आपका लेटेस्ट न्यूज़ वाले टैब में जब हम आएंगे तो देख सकते हैं ये कल का मतलब आपके ट्वेल्व अप्रैल को आपका दिखाया गया है। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले हम नी-, सबसे पहले नंबर पे जब देखेंगे तो एक न्यूज़ होगी जो कि यहाँ पे आप देख सकते हैं न्यूज़ वाले टैब में यहाँ पे दे रखा है आपका, अ, SSC Phase 8 2020 selection post examination graduation and above post level है, अ, लेवल पोस्ट। कहने का मतलब है कि देखिए अगर कोई भी कैंडिडेट यहाँ पे अगर ग्रेजुएशन लेवल का उन्होंने फॉर्म यानी अप्लाई किया था और उन्होंने एग्जाम दिया था तो उनके लिए क्या करना है, आपको यहाँ पे क्लिक करना है, ठीक है। और देखिए अब जो भी कैंडिडेट, अब मान लो हम ऐसे ग्रेजुएशन वाले के बता देता हूँ पहले, जैसे देखिएगा हम इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो क्या होगा कि ग्रेजुएशन वाले जिन्होंने कैंडिडेट ने अपना सिलेक्शन हुआ है उन सभी कैंडिडेट का उनका मतलब सारा कुछ आ जाएगा बायोडाटा निकल के, ठीक है ना। तो यहाँ पे देख सकते हैं कैटेगरी वाइज भी कितने कैंडिडेट का सिलेक्शन हुआ है ग्रे-, ग्रेजुएशन वाले में, तो देख सकते हैं thirteen, thousand four hundred seventy nine candidate का इसमें सिलेक्शन हुआ है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है ना, इतने कैंडिडेट का सिलेक्शन हुआ है। कैटेगरी वाइज भी यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं, ठीक है ना। अब नीचे जाएंगे तो नीचे आपका देखिए सारा कुछ डिटेल यहाँ पे दे रखा है। आ, जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं क्या मतलब आपका लेवल ऑफ एग्जामिनेशन क्या था, आपके पोस्ट का जो कोड था वो क्या पोस्ट का कोड था वो यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं।
ग्रेजुएशन लेवल का एग्जाम था या उससे अबव था। और देखिए यहाँ पे जो पोस्ट थी वो भी क्या थी आपकी और कैटेगरी क्या है वो भी यहाँ पे चेक कर सकते हैं, और कितने अवेलेबल कैंडिडेट हैं वो भी यहाँ पे चेक कर सकते हैं। और आपके मार्क्स की बात करें तो देखिए मार्क्स भी यहाँ पे दिखाए गए हैं, और आपका पार्ट फर्स्ट में कितने हैं और पार्ट सेकंड में ये भी दिखाए गए हैं, ठीक है। और साथ ही आपको ये भी आपकी जो डीओबी है वो भी यहाँ पे मेंशन की हुई है, ठीक है ना। तो इस प्रकार से आपको चेक कर लेना है, ठीक है ना। कोई ज़्यादा हार्ड नहीं है, नॉर्मल सा प्रोसेस है। I hope मेरे हिसाब से आप चेक कर लेंगे, ठीक है ना। तो आप चेक कर सकते हैं, जो भी आपकी डिटेल होगी वो अपना आप देख लेंगे, ठीक है ना। आपकी पोस्ट है, पहले पोस्ट चेक करिए कि आपके एडमिट कार्ड पे ऑलरेडी लिखा होगा उस पर, ठीक है ना, सब कुछ उस पर लिखा हुआ होगा। अब चलिए थोड़ा सा बैक चलते हैं, अब बात कर लेते हैं। देखिए हमने ग्रेजुएशन लेवल का बता दिया, अब बता देते हैं हायर सेकेंडरी लेवल, यानी कि आपका टेन प्लस टू लेवल जो रहता है, कौन सा टेन प्लस टू लेवल हम जिसको बोलते हैं, आ, यानी हायर सेकेंडरी लेवल का जो एग्जाम रहता है उसके आपने एग्जाम दिए थे, तो आपको क्या करना है, इस पर आपको क्लिक करना होगा सेकेंड नंबर वाले पे, जो कि यहाँ पे लिखा हुआ है। आप पढ़ना चाहते हो तो पढ़ भी सकते हैं, higher secondary ten plus two level post, तो इस पर आपको हम क्लिक करना होगा, ठीक है। जैसे देखिएगा हम इस पर क्लिक करेंगे, जिन्होंने ट्वेल्थ लेवल के अकॉर्डिंग अपना एग्जाम दिया था, मतलब फॉर्म फिल किया था, ये उनके लिए खाली, और उसी हिसाब से आपको चेक करना है, ठीक है ना। तो यहाँ पे देखिए मैं बात करना चाहूँगा कितने कैंडिडेट इसमें सेलेक्ट किए गए हैं। इसमें आप देख सकते हैं दो हज़ार छः सौ चौरासी कैंडिडेट इसमें सेलेक्ट किए गए हैं, ऊपर आप देख सकते हैं, ठीक है ना, दो हज़ार छः सौ चौरासी कैंडिडेट इसमें सेलेक्ट किए गए हैं। कैटेगरी वाइज भी आप चेक करना चाहते हो तो देखिए कैटेगरी वाइज भी यहाँ पे मेंशन किया गया है, ये आप चेक कर सकते हैं, ठीक है ना। सारा कुछ उसमें डाटा बायोडाटा दे रखा होता है। जब आप नीचे जाएंगे चेक कैसे करना उसके बारे में मैं पहले बता चुका हूँ ऑलरेडी, लेकिन एक बार फिर से बता देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे कट ऑफ डिटेल एंड आपका candidate qualified for higher secondary level exam, यहाँ पे देख सकते हैं आपका पोस्ट का जो कोड है वो यहाँ पे पोस्ट का यहाँ पे जो नेम है वो या एग्जाम का वो दे रखा है, और यहाँ पे जो पोस्ट का आपका कोड होगा वो आपके एडमिट कार्ड पे लिखा होगा, वो, वो आप चेक कर लेंगे और आपको पता भी होगा। और कैटेगरी का जो कोड है वो यहाँ पे दे रखा है, कितने अवेलेबल कैंडिडेट हैं वो यहाँ पे दे रखे हैं, और आपका मार्क्स कितने हैं वो भी यहाँ पे दे रखे हैं, ठीक है ना। और यहाँ पे देख सकते हैं आप पार्ट फर्स्ट में कितने मार्क्स हैं, पार्ट सेकंड में, और आपके यहाँ पे डीओ भी क्या है उन कैंडिडेट की वो भी यहाँ पे दे रखा है, ठीक है। सारा कुछ इसमें दे रखा है, बायोडाटा कुछ नहीं है, सिंपल सा प्रोसेस है। इसी तरह से क्या करना है, आपको नीचे आना है। नीचे आने के लिए देखिए यहाँ पे जो मैट्रिकुलेशन लेवल जिसको हम टेंथ लेवल बोलते हैं, ठीक है ना, यहाँ पे आप देख सकते हैं टेंथ लेवल वालों को क्या करना होगा, आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा इस वाले ऑप्शन पे। जैसे देखिए हम इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो उसके बाद आप सभी के सामने इस प्रकार से इंटरफेस खुल के आ जाएगा, जो कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, ठीक है। नीचे जाएंगे, देखिए यहाँ पे कितने कैंडिडेट का सिलेक्शन हुआ है, यहाँ पे चेक कर सकते हैं। तीन हज़ार चार सौ छब्बीस कैंडिडेट का सिलेक्शन हुआ है, तीन हज़ार चार सौ छब्बीस कैंडिडेट इसमें सेलेक्ट किए हैं। और कैटेगरी वाइज इसमें सारा कुछ मेंशन है, वो आप चेक कर सकते हैं कि किस कैटेगरी से कितने कैंडिडेट सेलेक्ट किए गए हैं। और देखिए यहाँ पे चेक कर सकते हैं कैंडिडेट का <clears throat> मैट्रिकुलेशन लेवल था आपका एग्जाम का, ठीक है ना, मैट्रिकुलेशन लेवल है, पोस्ट का क्या कोड है वो यहाँ पे चेक कर सकते हैं, किस कैटेगरी का कैंडिडेट है वो यहाँ पे चेक कर सकता है, और आपका अवेलेबल कैंडिडेट कितने हैं वो भी यहाँ पे चेक कर सकते हैं, और मार्क्स आपके कितने रहे हैं पार्ट फर्स्ट में और पार्ट सेकंड में कितने मार्क्स हैं, और कैंडिडेट की डीओबी क्या है, सारा कुछ इसमें दे रखा है। इस प्रकार से आपको चेक कर लेना है। आई होप आसानी से आप चेक कर लेंगे, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गया होगा आपको किस प्रकार से देखना है। और जिन भी कैंडिडेट का सिलेक्शन हो गया मेरी तरफ से उन सभी के लिए कॉन्ग्रेचुलेशन, जिनका नहीं हुआ है वो अपने नेक्स्ट एग्जाम के लिए तैयारी करिएगा, निराश मत होइएगा, ठीक है। तो आई होप मेरे हिसाब से आपको वीडियो को समझ में आ गया होगा किस प्रकार से आपको चेक करना है, मैट्रिकुलेशन लेवल, ग्रेजुएशन लेवल और हायर सेकेंडरी लेवल, सारा कुछ आपको समझ में आ गया होगा। और वीडियो अच्छी लगे तो दोस्तों वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करिएगा, और दोस्तों जो भी इसी तरह की वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।